एक बहुत ही सुंदर दिखने वाला डॉग dalmatian. Dalmatian एक ऐसा डॉग है जिसे किसी एक पर्टिकुलर वर्क के लिए ब्रीड नहीं किया गया था। क्या उसकी हिस्ट्री है उसके बारे में हम डिटेल में जानते हैं। तो जो dalmatian जो डॉग है उसके बारे में आज तक कोई भी पूरा नहीं बता पाया है कि इसका ओरिजिन कहाँ से था या किन ब्रीड के क्रॉस करके dalmatian को बनाया गया था। कहा यह जाता है, स्टोरी ये है कि जो भारत में बंगाल जो देश है वहाँ से कुछ ऐसी जो लोग थे जो घुमक्कड़ जातियाँ जिनको कहा जाता है, जो पहले के ज़माने में एक शहर से दूसरे शहर घूमते रहते थे, वो युगोस्लाविया शहर में गए थे। वहाँ पे एक जगह है डॉलमेशिया, डॉलमेशिया में वहाँ पे गए। तो जो वो लोग गए थे उनके साथ ये डॉग गया था वहाँ पे। वहाँ फिर वो लोग बस गए, वहाँ उन लोगों के बसने के कारण ये डॉग भी वहीं रहा। तो उस जगह से जो डॉलमेशिया जो जगह है उसके उस जगह से इसका नाम dalmatian हुआ। इसका नाम जो dalmatian है वो इंग्लैंड के लोगों ने इसका नाम dalmatian दिया था, ठीक है, कि क्योंकि इंग्लैंड के अंदर ये डॉग जो डॉलमेशिया शहर से ही गया था, डॉलमेशिया जो जगह है वहाँ से ये इंग्लैंड गया था। ये जो डॉग ब्रीड है इसका अगर कलर की बात करें तो वाइट कलर में आता है, ब्लैक इसके स्पॉट्स होते हैं, ठीक है। अगर आपको guard dog के रूप में रखना है तो भी इसको रख सकते हो, कंपेनियन के रूप में भी, अलग अलग डिफरेंट वर्क भी आप करवा सकते हो, मतलब ये सब कुछ करने को तैयार है। ये इतना अच्छा डॉग है, काफ़ी इंटेलिजेंट डॉग है, भागने वाला डॉग है। उस समय में जब घोड़ों की रेस होती थी तो उनमें इन डॉग को भी दौड़ा दिया जाता था, ठीक है। और आज भी कई कई जगह पे ऐसा होता है कि जहाँ पे घोड़ों की रेस हो रही है तो वहाँ dalmatian dog को दौड़ा दिया जाता है। वहाँ के जो, जो युगोस्लाविया के जो जगह थी, वहाँ के जो राजा महाराजा थे वो इस डॉग को बहुत रखना पसंद करते थे। फिर इंग्लैंड जब ये गया तो इंग्लैंड के अंदर भी जो रॉयल फैमिलीज थी उनके साथ ये डॉग रहता था। हम कई बार पुरानी पिक्चर्स देखते हैं, उनमें भी जो रॉयल फैमिली है उनके साथ ये डॉग मिलता ही मिलता है, ठीक है। तो ये डॉग ब्रीड बहुत अच्छी रही है। लेकिन जब इसको फर्स्ट टाइम जब इसको दिखाया गया था, जो dalmatian हम आज देखते हैं वो अट्ठारह के अंदर इंग्लैंड के अंदर जो वहाँ के जो ब्रीडर्स थे जिन्होंने इसको बहुत सुंदर डॉग बनाया, ठीक है। तो अट्ठारह में इसको दिखाया गया था प्योर तरीके से कि ये एक ओरिजिनल dalmatian बन गया है, क्योंकि वहाँ पे जाके इसकी खूबसूरती पे काम किया गया। उससे पहले कुछ और इसके कलर थे, ठीक है। जो आज हम जो प्रेजेंट में dalmatian देखते हैं वो अट्ठारह में बन गए थे और लंदन के अंदर उस चीज़ को दिखाया गया था। तो ये हिस्ट्री रही है dalmatian की। dalmatian बहुत अच्छा डॉग है। मैं बात करता हूँ कि dalmatian एक ऐसा डॉग है जो 19वीं सदी के अंदर जब वहाँ युद्ध चल रहा है युगोस्लाविया में, तो वहाँ पे एज ए मैसेंजर डॉग में इसने बहुत ज़्यादा हेल्प की, बहुत ही अच्छा डॉग देशभक्ति निभाई उसने वहाँ पे जाके, ठीक है। अब हमें भी ये प्राउड फील होना चाहिए कि ये डॉग भी इंडिया से वहाँ पे गई है।
ये बहुत बड़ी बात है, ज़्यादातर लोगों को नहीं मालूम। लोगों को लगता है कि ये डॉलमेशिया जो जगह है वहीं की ये डॉग ब्रीड है, बट ऐसा नहीं है, क्योंकि आज तक इसकी जो पूरी हिस्ट्री है उसके बारे में कोई नहीं बता पाया है कि इसका जो मेन जो ओरिजिन है वो कहाँ से है, ठीक है। लेकिन जो जो हिस्ट्री को जानते हैं, हिस्ट्री को समझते हैं या जो हिस्ट्री को पढ़ते हैं, उन लोगों का ये कहना है कि ये भारत के बंगाल देश से, जो आज देश हो चुका है, पहले वो भारत का हिस्सा था, तो वहाँ के जो ऐसे लोग थे जो एक शहर से दूसरे शहर घूमते रहते थे, उनके साथ ये डॉग ब्रीड आई थी युगोस्लाविया में, और वहाँ पे जो डॉलमेशिया जो जगह है वहाँ पे वो लोग बसे, वहाँ ये डॉग जाके बस गया था। अब ये डॉग ब्रीड प्रेजेंट में हमारे लिए कैसी है, तो मैंने बताया ये एवर वर्क डॉग है, ये सब कुछ करने वाला डॉग है। ये आप इसको चाहे गार्ड के लिए रखो, चाहे प्रोटेक्शन के लिए रखो, चाहे कंपेनियन के लिए रखो, या जो भी आपके काम है, ये सब कुछ करेगा। हाँ, इसका ध्यान रखना कि यदि आपके पास थोड़ा बड़ा घर नहीं है, छोटा घर है, वहाँ आप इस डॉग ब्रीड को रख रहे हो तो आपको इसको वर्कआउट करवाना पड़ेगा, क्योंकि जो डॉग ब्रीड घोड़ों की रेस में लग जाता है तो आप सोच सकते हो कि कितना ज़्यादा एनर्जेटिक डॉग होगा। तो यदि इसकी एनर्जी चैनलाइज नहीं होती है तो कई कई बार ये एग्रेशन शो कर देते हैं, बट वो बहुत ही रेयर चांस होते हैं। इसलिए अगर आप dalmatian जैसी डॉग ब्रीड रख रहे हो तो आप इसको रखिए, और आपके पास अगर बड़ा घर है, बड़ा स्पेस है तो बहुत ही अच्छा होगा। अच्छा, अब जब हम dalmatian puppy लेने जाते हैं तो कई कई बार क्या होता है, बहुत छोटा पपी जब हम देखते हैं कि जि, आ, किसी फीमेल ने डिलीवरी dalmatian puppy की, तो पूरे वाइट होते हैं, और ये बिल्कुल रियलिटी है। आपको ये लग रहा होगा कि इसके ब्लैक स्पॉट बचपन से आते हैं, बट ऐसा नहीं है। जब ये वन टू वन वीक से टू वीक तक का होता है तब इसके जो ब्लैक स्पॉट आते हैं। लेकिन हाँ, यदि ये थ्री वीक से प्लस चला जाए और फिर भी इसके ब्लैक स्पॉट नहीं आ रहे हैं तो इसका मतलब सीधा सीधा है कि ये कोई प्योर ब्रीड dalmatian नहीं है। थ्री थ्री वीक के अंदर अंदर इसके कंप्लीट ब्लैक स्पॉट आ जाने चाहिए। तो आप जब dalmatian लेने जा रहे हो तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखना, इस चीज़ को अच्छे से चेक करना। एक बात और बता देता हूँ, जब आप dalmatian लेने जाते हो तो उसको देखना इसके ऊपर ब्लैक कलर के गोल डॉट होंगे, ऐसा नहीं होना चाहिए कि बड़े-बड़े धब्बे हों, ठीक है। यदि बड़े-बड़े धब्बे हैं जगह जगह, जैसे तीन चार जगह ब्लैक धब्बे हैं, तो वो dalmatian नहीं है, वो कोई फिर दूसरी ब्रीड है या फिर वो कोई मिक्स ब्रीड है। प्योर dalmatian पूरा वाइट होता है, उसमें ब्लैक कलर के गोल धब्बे होते हैं, जैसे कि एक चीता के होते हैं। तो जिस तरीके से चीता के ब्लैक धब्बे होते हैं, ब्लैक स्पॉट होते हैं, इसी तरीके से dalmatian के होते हैं। dalmatian के बारे में यदि और भी आपको information चाहिए या कुछ जानकारी चाहिए तो आप मुझसे पूछ सकते हो, और ऐसी और information के लिए इस चैनल पे बने रहिए। कोई भी डाउट होता है, कोई कंफ्यूजन आता है तो ये चैनल आप लोगों का ही है। एनी टाइम कोई भी आप क्वेश्चन मुझसे कर सकते हैं।